दियर स्टुडेंट्स आजम कलास 50 मैथ पेज 58 रिविव अक्सर साइज का सम करेंगे 7th फाइंड दा HCF यूजिंग लॉंग डिविजन मैथर्ड लॉंग डिविजन मैथर्ड से हम दिनका HCF फाइंड आउट करना है ए पाइट है स्टुडेंट से 16 एंड 18 अब इनको डिविजन करेंगे तो 18 को करेंगे 16 से 16 बन जा 16 बचे कितने 2 अब 2 बाहर रहेगा और 16 अंदर रख्या जाएगा 2 एट जा 16 अब कुछ नहीं बचा है कुछ बचता तो वो बाहर रहता 2 अंदर आ जाता अब लास्ट में डिवाइड किस ने किया कंप्लीट 2 ने तो यही इसका HCF हो गया आ पर यही इसका प्रख्या ने रिवाइड रर्ख्याओ कि अविपर रख्याओ कि विपर यह विपर्याओ and 72 72 को 24 से डिवाइड करो 24 थरीजा 72 अब यहां कुछ बचाए नहीं कुछ बसता तो 24 को उस से डिवाइड करते हैं अभी C ने कमपनी डिवाइड कर दिया तो यहीं इसका HCF हो गया so HCF of a 24 and 72 2 इक्वाइड टू 24 अब इस C पार्ट 14 and 35 35 को 14 से डिवाइड करो 14 थू जा 28 बचे कितने 7 अब 7 से डिवाइड करेंगे किसको 14 को 7 थू जा 14 अब कुछ नहीं बचया तो लास्ट में डिवाइड डिविजर क्या था? 7 यहीं इसका HCF हो गया so HCF of a 14 and 35 25 इपाइव इकवाइड टू 7 यह लिखना students ध्यान रखना कभी यह लिखतो तो बर रतो जेएगा डिपाट 21 यहीं आपका डिपाइड हो गया इपाइड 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 स्टुदेंट्स 144 and 252 अब 252 को 144 से डिवाइड करो 1 पर जाएगा 12 में से 4 गया 8 यहां रहे गए 4 4 में से 4 गया 0 और 2 में से 1 गया 1 गया 108 से डिवाइड करेंगे किसको 144 को फिर 1 जाबे जाएगा आब है 14 में से 8 माइनस किया 6 और यहां कितने मचे 3 अब 36 से डिवाइड किसको करेंगे 108 को अब 3 जाबे पूरी जाएगी टेबल 36 थरी जाबते है 108 तो लास्ट में किसने डिवाइड किया 36 ने यहीन का HCF हो गया So HCF of a 144 and 252 equal to 36 एफ पार्ट 175 and 200 200 को 175 जाबे डिवाइड करो 1 जाबे जाएगा बचे 25 अब 25 से डिवाइड किसको करेंगे 175 को अब यह 7 जाबे पूरी जागती है टेबल तो 25 ने कपले डिवाइड कर दिया So HCF और फे 175 and 200 equal to 25 तो स्कुनेट्स यह अपना 7 सम कम्प्रीट हो गया 8 समे next वीडियो में करेंगे